आज हम बनाने वाले हैं मलाई चीजी चिकन कबाब, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही ये स्वादिष्ट बनता है। अगर आपने कभी इस तरह से नहीं बना के खाया है और आपको चिकन खाना पसंद है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बना के खाइए हमारे तरीके से। तो इसे हमने कैसे बनाया है उसके लिए चलिए देखते हैं वीडियो। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे channel easy cooking with Neelu पर। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ आधा किलो बोनलेस चिकन का इस्तेमाल किया है
और इसे अच्छी तरह से हमने साफ़ कर लिया है और इस तरह बड़े-बड़े पीस में कटवा लिया है।
तो सबसे पहले हम इसे अच्छे से कोट करेंगे मलाई से और और मसालों से। तो हमने यहाँ घर की मलाई का इस्तेमाल किया है, आप अमूल वाली जो क्रीम आती है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तीन से चार चम्मच हमने मलाई डाली है। उसके बाद अब इसमें डाल देते हैं अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट और यहाँ पे डाल देते हैं चिली फ्लेक्स। और हमारे पास ये क्यूब वाली चीज़ थी तो इसे हमने घिस करके डाला है। आप चाहें तो स्लाइस वाली चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें डाल देते हैं दो चम्मच चावल का आटा, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच भुना हुए जीरे का पाउडर और दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर और चावल के आटे से चिकन का कबाब जो है बहुत ही बाहर से क्रिस्पी बनेगा और अंदर से जूसी रहेगा। अब इसमें डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। तीखा और नमक का इस्तेमाल आप अपने स्वाद के अनुसार कर सकते हैं। हमने यहाँ पे एक अंडे का इस्तेमाल किया है और हरे धनिए की पत्तियाँ काट के डाल देते हैं और अब इसे अच्छे से मिला लेते हैं। अच्छे से मिलाने के बाद हम इसे आधा घंटे के लिए छोड़ रहे हैं। आप चाहें तो इसे पाँच से छः घंटे के लिए भी रख सकते हैं। आधा घंटा हो गया है। अब इसमें हम डाल रहे हैं नींबू एक काट कर। इस नींबू आपको ज़रूर डालना है, इससे क्या है कबाब का स्वाद बढ़ जाता है और ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो हम इसे सेलो फ्राई कर रहे हैं, आप चाहें तो इसे ग्रिल्ड भी कर सकते हैं। तो यहाँ हमने पैन चढ़ा के रखा था, पैन हो गया था गर्म, तो उसमें एक चौथाई कप के करीब हमने तेल डाल दिया था सरसों का। सरसों का तेल गर्म हो गया था। उसके बाद हम इसमें चिकन के सारे पीस डाल देते हैं और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर हम फ्राई होने देंगे। तो दो से तीन मिनट हो गया है। अब इसे हम पलट लेते हैं और इसी तरह अलट पलट कर हम इसे फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये बाहर से क्रिस्पी और लाल ना हो जाए और अंदर से पक ना जाए। एक कबाब बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपने इस तरह से इसे बनाकर नहीं खाया है तो एक बार ज़रूर बनाइए हमारे तरीके से, ये आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए इसे गर्मा गर्म देते हैं खाने के लिए। तो यहाँ हमारा मलाई चीज़ी कबाब बन के तैयार है, जिसे हमने रेड चिली सॉस के साथ खाने के लिए दिया था। आप इसे किसी भी सॉस के साथ खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो हम आपको एक तोड़ कर दिखाते हैं ये अंदर से कितना अच्छा सा पक गया है और बहुत ही ये जूसी बनकर तैयार हुआ था।
तो अगर आपको आज हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। तो देखिए हम एक आपको तोड़ कर दिखा रहे हैं, ये बहुत ही गर्म था इसलिए इसे तोड़ने में थोड़ी हमारी दिक्कत हो रही थी। देखिए अंदर से पक गया है। तो अगर आपने अभी तक बेल आइकन को नहीं दबाया है तो ज़रूर दबाइए, उससे आपको हमारी वीडियो को नोटिफिकेशन मिलेगा और आप हमारी वीडियो देख सकते हैं। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भेजा करिए ताकि वो भी हमारी वीडियो को देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो वीडियो और चैनल को इसी तरह प्यार देते रहिए और हमें आगे बढ़ाते रहिए। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।